नमस्कार इनकबर में आपका स्वान रत है कुरोना के नए वेरियन बी वन वन फाइब टू नाइन ओमी क्रॉन को लेकर के पूरी दुनिया में भय वद्धासत है भारत में भी 25 नॉमबर को केंद्री स्वास्त मंत्राले ने नई गाइडलाइज जारी की थी कि कैसे में भी 25 नॉमबर को जो भी सर्कुलर जारी किया था आपको गाइडलाइज दि थी उसका कड़ाई से पालन किजियो और इसके साथ ही करोणा की गाइडलाइज की अवदी एक दिसमबर तक बढ़ा दी अब 25 नॉवंबर को स्वास्त मंत्राले ने क्या कहा था कि उसने यह कहा था कि जहां जहां पे इंटरनेशनल एएरपोर्ट है यानि कि अंतरास्टी हवाई अड़े हैं जहां से वीदेसों से यात्री आते हैं वहाँ पे उनकी टेस्टिंग की जानी है 12 देसों की अलग ठगरी बनाई गी थी High risk वाले उनके साथ ये था कि कोई भी बीना test के नहीं जाएगा सबसे पहले RT-PCR test होगा यदि negative होता है तो उसको फिर से 7 दिन रोका जाएगा फिर से test किया जाएगा यदि positive होता है तो वहीं से इलाज के लिए भेज दिया जाएगा और उसके sample को genome sequencing कराई जाएगी क्योंकि सब उसी से ये पता चलेगा कि इनमें जो कुरोना है वो variant कही Omicron तो नहीं है या delta है या और कोई है उसी के अधार पर treatment हो सकता है अभी तब कि जो खबर है उसके मुताविक भारत में Omicron का कोई भी case नहीं मिला है लेकिन doubtful है कई case है जैसे कि मुंबई में जो 1000 अफ्रिकी देशों से यात्री आये है पिछले 15 दिनों में उनमें से कई में कोरोना positive मिला है और इसी तरीके से को Omicron है की नहीं है अब 31 दिसंबर तक जो guidelines बढ़ाई गई है उसको सब को follow करना है अब बता दे मोटा मोटी जो guidelines है कि वही दो गज की दूरी और जो mask और फिर जो है राजियों के उपर depend करता है कि वो क्या खुलना चाहते हैं क्या बंद रखना चाहते हैं बजार खुलना चाहते हैं नहीं क्या रात की फाबंदी लगाना चाहते हैं क्योंकि अभी की यदि ये बात करें तो आज जो cases मिले हैं 6990 मिले हैं और 190 लोगोंने जान गवाई है पिछले 24 घंटे में ये स्वास्त मंत्रा लेके आकड़े हैं तो भारत की जो अबादि हो उस लियास से देखेंगे तो कुरोना के cases जो फिलाल के हैं वो चिंता जनक नहीं है चिंता जनक है तो वो Omicron है जिसकी वज़ा से मुंबई में इस्कुल खोलने का जो decision हुआ था उसको postpone किया जा रहा और कई अबहुपे जो है इस्पूल कॉलेज खोलने को ले करके जो चल रहे हैं उस पे पुनरविचार किया जा रहा है सभी राजे सरकारे अपने अस्तर पे मिटिंग बुला करके ये देख रही है कि sample testing जो positive आते उसके genome sequencing के लिए कितनी lab है कितना डिली टेस्ट कर सकते जैसे कि दिल्ली में 100 हो सकता वैसे ही पश्चिम मंगाल का क्या है महराष्ट का क्या है फिर बेट की बेवस्था की जा रही है कि इसमें किस तरीके के लक्षण पाए जा रहे हैं आपको बदा दे कि 11 और 14 तारीक को साउथ अफ्रिका में पहला केस मिला था Omicron का और उसके बाद से दुनिया में दस अफ्थालनी शुरू हो गई थी एक अच्छी बात यह है जो किंद्रिश्वास सचीव है राजेस बुस्वार होना ने साफ किया है कि यह RT-PCR और इंटिजन टेस्ट से बाहर नहीं है यानि दोनों टेस्ट से यह पकड़ में आ सकता है तो इसके पूरे जो भी कोरोना से रिलेटेड और नया जो यह वेरियंट आया है इस पर हमारी नजर है जैसे ही कोई अपडेट मिलेगा आप से साजा करेंगे रहें ने बेखबर देखते रहें इन खबर थैंक